हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शिवपाल राम KULHARI और आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आज हमारा टॉपिक है राजस्थान का भूगोल। तो दोस्तों राजस्थान के भूगोल के 40 टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं। तो चलो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन, राजस्थान का मरुस्थलीय प्रदेश भूगर्भिक दृष्टि से किस प्राचीन भूखंड का अंग है? तो यह है टेथिस सागर का अंग। नेक्स्ट, अरावली पर्वत श्रृंखला के माउंट आबू पर्वत शिखर की समुद्र तल से ऊंचाई है? तो यह है 1727 मीटर। Important question. Next, Thar के मरुस्थल का क्षेत्रफल है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये है 2,33,100 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, छप्पन बेसिन भूभाग किस भौतिक क्षेत्र का है? तो यह है पूर्वी मैदानी भाग का। नेक्स्ट, तस्तरीनुमा पहाड़ी स्कंद का स्थानीय भाषा में क्या नाम है जो उदयपुर के चारों ओर फैला है? तो इसको हम गिरवा बोलते हैं। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, सापेक्षिक दृष्टि से राजस्थान के निम्न भू आकृति प्रदेशों का कौन सा भाग स्पष्ट अधर प्रवाह का क्षेत्र है? तो ये होगा उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र। नेक्स्ट, शेखावाटी की सर्वोच्च चोटी है? तो शेखावाटी की सर्वोच्च चोटी रघुनाथगढ़ चोटी है। नेक्स्ट, राजस्थान के पूर्वी मैदान का ढाल किस ओर है? तो राजस्थान के पूर्वी मैदान का ढाल उत्तरी पूर्व की ओर है। नेक्स्ट, राजस्थान के भूभाग का क्षेत्रफल का कितना भाग रेगिस्तान है? तो ये है, ये होता है लगभग तीन चौथाई होता है या दो तिहाई। नेक्स्ट, पश्चिमी मरुस्थल राजस्थान के लगभग कितने क्षेत्र को घेरे हुए हैं? तो ये है 60% से अधिक। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा समय राजस्थान की पर्वत चोटियों का उनकी ऊंचाई के अनुसार सही अवरोही क्रम है? तो अवरोही क्रम घटता क्रम होता है। तो सबसे पहले होते हैं शेर, उसके बाद में जरगा, फिर सज्जनगढ़ और फिर तारागढ़। नेक्स्ट, राजस्थान के भौतिक स्वरूपों के संबंध में निम्न में से कौन कौन सा या कौन से कथन सत्य हैं? नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सकिए। तो हाड़ौती पठार पश्चिम में उत्तर में मुख्य सीमा भ्रंश द्वारा सीमांकित है, नहीं ये तो गलत है। पश्चिमी रेतीले मैदान का इकतालीस पॉइंट पचास प्रतिशत क्षेत्र बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश है, सही है। संरचनात्मक दृष्टि से राजस्थान के भौतिक स्वरूप भारत के उत्तरी वृहद मैदान और प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है, ये भी सही है। अरावली पर्वत में अवशिष्ट पर्वतों के स्वरूप के रूप में उपलब्ध हैं, तो ये भी सही है। तो इसका मतलब दो, तीन और चार सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में स्थित थार मरुस्थल में कौन सा बालू का स्तूप का प्रकार नहीं है? तो थार मरुस्थल है उसमें गोराउंड है, वो बालू का स्तूप का प्रकार नहीं है। नेक्स्ट, पश्चिमी राजस्थान में पश्चिमी रेतीले मैदान की पूर्वी सीमा निम्न में से कौन सी समवर्षा रेखा बनाती है? तो ये बनाती है पच्चीस सेमी समवर्ष वर्षा रेखा। नेक्स्ट, शेखावाटी भूभाग में कुहू को स्थानीय भाषा में बोला जाता है, तो कुहू को शेखावाटी में जोहड़ बोला जाता है। नेक्स्ट, संरचनात्मक दृष्टि से अरावली का क्रम है, तो ये देहली क्रम की होती है। Important question. Next, Godwar basin किस बेसिन को कहा जाता है? तो गोडवाड बेसिन है वो लूनी बेसिन को कहा जाता है। नेक्स्ट, अरावली पर्वतमाला के कौन से भाग में सर्वाधिक अंतराल विद्यमान है? तो सर्वाधिक अंतराल है वो मध्यवर्ती भाग में विद्यमान है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक कारण राजस्थान में मरुस्थलीकरण का नहीं है? प्रश्न को अच्छी तरह से पढ़िए, नहीं ये पूछा है, तो इनमें जो दिए गए हैं इनमें नहीं होगा, वो होगा शहरीकरण। नेक्स्ट, लाटी श्रृंखला है, तो लाटी क्या है? कि भूगर्भीय जलपट्टी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस क्षेत्र में विंध्य पठार का विस्तार है? तो यह है दक्षिणी पूर्वी भाग में। नेक्स्ट, मध्य अरावली के अंतर्गत कौन सी पहाड़ियाँ आती हैं? तो मध्य अरावली के अंदर अंतर्गत शेखावाटी और मारवाड़ की पहाड़ियाँ आती हैं। नेक्स्ट, वह कौन सी पर्वत श्रृंखला है जो राजस्थान को उत्तरी पश्चिमी तथा दक्षिणी पूर्वी भागों में विभाजित करती है? तो वो है अरावली पर्वत श्रृंखला। नेक्स्ट, अरावली पर्वत माला की सुदूर दक्षिणी जड़ कहाँ से प्रारंभ होती है? तो ये पालनपुर से प्रारंभ होती है। नेक्स्ट, राजस्थान के उत्तर पश्चिमी रेगिस्तान प्रदेश में उत्तर में स्थित है, तो उत्तर में स्थित है वो है पंजाब का मैदान। नेक्स्ट, कथन है, अरावली पर्वत श्रृंखला राजस्थान में एक जल विभाजक है और कारण है अरावली पर्वत श्रृंखला मरुस्थलीकरण को सीमित करती है। तो निम्नलिखित कोड का उपयोग करते हुए उत्तर दीजिए। तो इसका सही उत्तर होगा वो होगा कि ए और आर दोनों सही हैं, किंतु आर है वो ए का सही स्पष्टीकरण नहीं करता है। नेक्स्ट, हेनसोंग के समय उत्तर पश्चिमी रेगिस्तानी क्षेत्र किस नाम से जाना जाता था? तो ये जो क्षेत्र था ये गुर्जर प्रदेश के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट, राजस्थान में रेगिस्तान का ढाल किस ओर है? तो राजस्थान में रेगिस्तान का ढाल है वो दोनों ओर है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा दर्रा जोधपुर उदयपुर हाईवे को राजमार्ग प्रदान करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये है बर दर्रा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, कर्नल जेम्स टोड ने किस शिखर को संतों का शिखर नाम से संबोधित किया था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वो है गुरु शिखर। नेक्स्ट, अरावली पर्वत श्रृंखला राजस्थान राज्य में उत्तर पूर्व से दक्षिणी पश्चिमी तक फैली हुई है। अरावली पर्वत की कुल लंबाई है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये छह सौ बानवे किलोमीटर है। नेक्स्ट, अरावली पर्वत श्रृंखला की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो पहली गुरु शिखर और दूसरी है शेर। नेक्स्ट, पूर्वी मैदानी प्रदेश का कौन सा मैदान उत्तर में मालपुरा करौली का मैदान तथा दक्षिण में मेवाड़ के मैदान के नाम से जाना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये है अरावली पर्वत श्रेणी और पहाड़ी प्रदेश। नेक्स्ट, हमाद मरुस्थल का प्रसार किन किन जिलों में है? तो हमाद जो मरुस्थल है इसका प्रसार है जालोर, जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर में है। नेक्स्ट, अरावली पर्वतमाला की सर्वाधिक ऊंची पहाड़ियाँ किसके मध्य स्थित है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यह है कुंभलगढ़ और गोगुंदा के मध्य में। नेक्स्ट, छप्पन का मैदान स्थित, छप्पन का मैदान है तो यह दक्षिणी पूर्वी उदयपुर, बांसवाड़ा व चित्तौड़गढ़ के मध्य का दक्षिणी क्षेत्र। नेक्स्ट, राजस्थान का वह जिला जो आयताकार है और कच्छ की खाड़ी तक फैला हुआ है, जो दक्षिणी पश्चिम में पाकिस्तान की सीमा के बहुत निकट है, यह भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो वो जिला होगा जालोर। नेक्स्ट, उदयपुर के कुंभलगढ़ व गोगुंदा के बीच की भूमि कहलाती है, तो ये कहलाती है गोगुंदा का पठार। नेक्स्ट, अरावली की कुछ पर्वत चोटियां निम्नलिखित हैं, जैसे गुरु शिखर, अचलगढ़, कुंभलगढ़, शेर और दिलवाड़ा। इनकी बढ़ती से घटती ऊंचाई का क्रम, यानी बढ़ती से घटती, यानी अवरोही क्रम में बताना है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, यानी सबसे ऊंची कौन सी है? गुरु शिखर है, फिर उससे कम वो है शेर, फिर है दिलवाड़ा, फिर है अचलगढ़ और अंत में है कुंभलगढ़। नेक्स्ट कथन है, अरावली पर्वतमाला अनाच्छादन किसके प्रभाव से घिस घिस कर नीचे हो गई है। और कारण दिया इसका कि अरावली विश्व की प्राचीनतम वलित पर्वतमाला है। उपयुक्त वक्तव्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन या कौन सा निष्कर्ष सही है? तो इसका सही निष्कर्ष होगा कथन व कारण दोनों सही है, लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए।